सर्वेभ्यो नमो नमः। अद्य वयं कक्षा-पञ्चम्याः नवमः पाठः सुभाषितानि अस्य अभ्यासकार्यं कुर्मः। आज हम कक्षा पांचवी के नौवां पाठ सुभाषितानि इसका अभ्यास कार्य करते हैं। सुभाषितानि सुंदर वचन, अच्छी बातें, तो इसका अभ्यास कार्य। प्रथमः अभ्यासः, निम्नलिखितानां प्रश्नानां संस्कृतभाषायाम् उत्तराणि लिखतु। तो निम्नलिखित जो प्रश्न है उनके उत्तर संस्कृत भाषा में लिखने हैं। तो सर्वप्रथम प्रश्न है, स्वयमातपे स्थित्वा के छायां कुर्वन्ति। स्वयं माने खुद, आतपे धूप में, स्थित्वा स्थित रहकर, कौन छाया को करते हैं या छाया प्रदान करते हैं? तो स्वयं आतपे स्थित्वा वृक्षाः छायां कुर्वन्ति, अर्थात पेड़ खुद धूप में रहकर दूसरों को छाया प्रदान करते हैं। दूसरा, परार्थाय के भवन्ति। पर अर्थात दूसरा, अर्थाय माने प्रयोजन के लिए, दूसरों के प्रयोजन के लिए फलानि फल भवन्ति, फल होते हैं। सॉरी, परार्थाय के भवन्ति, पर दूसरों के प्रयोजन के लिए कौन होते हैं? तो परार्थाय फलानि भवन्ति, दूसरों के अर्थ के लिए, प्रयोजन के लिए फल होते हैं। वृक्षाः कस्मै फलन्ति? वृक्ष किस लिए फलित होते हैं, फल देते हैं? तो वृक्षाः परोपकाराय फलन्ति, पेड़ परोपकार के लिए फल देते हैं। धीमतां कालः केन गच्छति? बुद्धिमानों का समय किसके द्वारा व्यतीत होता है, बीतता है? तो धीमतां कालः काव्यशास्त्र विनोदेन गच्छति। बुद्धिमानों का जो समय है वह काव्यशास्त्र विनोदेन अर्थात पठन पाठन में मस्ती करते हुए समय व्यतीत होता है, अर्थात पढ़ने में, सीखने में कुछ, उसी में वे लोग अपना समय व्यतीत करते हैं, बिताते हैं। कणशः क्षणशः किम किम च साधयेत्। कणशः एक एक कण से और एक एक क्षण से किस किस को साधना चाहिए? तो क्षणशः कणशः विद्याम अर्थम च साधयेत्। क्षणशः माने एक एक क्षण हमें विद्या का अध्ययन करना चाहिए और कणशः एक एक कण के माध्यम से धन को अर्जन करना चाहिए, कमाना चाहिए। विद्यार्थी किम त्यजेत? विद्यार्थी क्या छोड़ें, क्या छोड़ना चाहिए विद्यार्थी को? तो विद्यार्थी सुखम त्यजेत। यदि विद्या का अर्थी है, विद्या अध्ययन करने वाला व्यक्ति है, तो उसको सुख सुविधाओं को छोड़ना चाहिए। सुखार्थी किम त्यजेत? और जो व्यक्ति भोग विलासी हैं वो क्या छोड़े?
तो सुखार्थी विद्यां त्यजेत, तो जो सुखार्थी होगा वो विद्या को छोड़े, क्योंकि जो व्यक्ति भोग विलासों में रहेगा वो कभी भी विद्या को प्राप्त नहीं कर सकता, तो इसलिए इसलिए वो विद्या को ही छोड़ना चाहिए। क्षणे नष्टे विद्यार्थी काम न प्राप्नोति। क्षणे नष्टे, यदि समय नष्ट होने पर विद्यार्थी किसको नहीं प्राप्त करता है, तो क्षणे नष्टे विद्यार्थी विद्यां न प्राप्नोति। तो इसलिए जिस व्यक्ति ने, जिस विद्यार्थी ने समय को बर्बाद किया वो विद्या को प्राप्त नहीं कर पाता है। तो प्रश्न संख्या द्वितीय, मंजूषातः उचितं पदम आदाय रिक्त स्थानं पूरयत। तो मंजूषा से हमें ठीक पद को लेकर रिक्त स्थान पूरे करने हैं। तो सबसे पहले परोपकाराय डैश नद्यः, परोपकार के लिए डैश नदियाँ, तो है पहला वहंती, बहती हैं, परोपकार के लिए ही नदियाँ बहती हैं। उदारचरितानाम तु डैश कुटुंबकम, उदारचरितानाम जो उदार हृदय वाले हैं तो उनके लिए वसुधैव कुटुंबकम, वसुधा शब्द का अर्थ धरती ही परिवार है। फलान्यपि डैश वृक्षाः सत्पुरुषाः इव, तो परार्थाय, फलान्यपि फल भी परार्थाय, दूसरों के प्रयोजन के लिए, दूसरों को फायदा पहुंचाने के लिए ही है, तो इसलिए वृक्षाः सत्पुरुषाः इव, इसलिए वृक्ष सत्पुरुषों के समान है। धीमताम कालः काव्यशास्त्र विनोदेन गच्छति, बुद्धिमानों का जो समय है वो काव्यशास्त्र विनोद में ही अर्थात पठन पाठन में ही अपना समय व्यतीत होता है। प्रश्न संख्या तृतीय, श्लोकांशान मेलयतु, जो श्लोक के अंश हैं उनको मिलाना है। तो सबसे पहला उदारचरितानां तु परोपकाराय फलन्ति वृक्षाः, क्षणे नष्टे कुतो विद्या, छायामन्यस्य कुर्वन्ति, काव्यशास्त्र विनोदेन सुखार्थी वा त्यजेत विद्याम। इन पंक्तियों का आपको अर्थ भी अच्छे से याद करना चाहिए। तो इसलिए पिछले जो पिछला वीडियो है उसमें मैंने श्लोकों का अर्थ बताया है उसमें, तो उसको जरूर देखें आप। तो देखिए, उदारचरितानां तु वसुधैव कुटुम्बकम, परोपकाराय फलन्ति वृक्षाः, परोपकाराय वहन्ति नद्यः, क्षणे नष्टे कुतो विद्या, कणे नष्टे कुतो धनम, छायामन्यस्य कुर्वन्ति तिष्ठन्ति स्वयमातपे, काव्यशास्त्र विनोदेन कालो गच्छति धीमतां, सुखार्थी वा त्यजेद् विद्यां, विद्यार्थी वा त्यजेत् सुखम। तो इनका अर्थ आपने अवश्य पिछले वीडियो में देखना है। उचित क्रमेण पदम चित्वा श्लोकम रचयतु। तो आपने जो नीचे प्रश्न में श्लोकों से युक्त माने कुछ ऐसे शब्द हैं जिनको क्रम से लगाने पर एक श्लोक का निर्माण होता है, तो यहाँ पर अलग-अलग शब्द दिए हैं, उन सबको ठीक से जोड़ने पर एक श्लोक बनता है।
तो वही यहाँ पर करना है। तो व्यसनेन कालो गच्छति काव्यशास्त्र धीमतां विनोदेन तु निद्रया कलहेन मूर्खाणां वा। इससे बनता है काव्यशास्त्र विनोदेन कालो गच्छति धीमतां व्यसनेन तु मूर्खाणां निद्रया कलहेन वा। अर्थात काव्यशास्त्र के विनोद से विद्वान लोग अपना समय बिताते हैं, परंतु जो मूर्ख लोग होते हैं व्यसन, बुरी आदतों में, निद्रा में और कलह में अपना समय व्यतीत करते हैं, बिताते हैं। फिर दूसरा, त्यजेत सुखम विद्यार्थी सुखार्थी कुतः सुखार्थिन विद्या विद्या विद्यार्थिनः वा कुतो त्यजेत वा सुखम। इन शब्दों का यदि हम श्लोक में जोड़ते हैं तो सुखार्थिनः कुतो विद्या विद्यार्थिनः कुतः सुखम सुखार्थी वा त्यजेत विद्यां विद्यार्थी वा त्यजेत सुखम। अर्थात सुखार्थिनः जो सुख चाहने वाले हैं तो उनको विद्या कहाँ, और विद्यार्थिनः कुतः सुखम, जो विद्यार्थी हैं तो सुख कहाँ। सुखार्थी वा त्यजेत विद्यां, सुखार्थी छोड़ना चाहिए विद्या को और विद्यार्थी छोड़े सुख को। फिर अंतिम है कुर्वन्ति तिष्ठन्ति छायामन्यस्य स्वयमातपेत् सत्पुरुषाः परार्थाय फलान्यपि वृक्षाः इव। तो इसको मिलाएंगे तो छायामन्यस्य कुर्वन्ति तिष्ठन्ति स्वयमातपे फलान्यपि परार्थाय वृक्षाः सत्पुरुषाः इव। तो यहाँ पर बताया छायाम अन्यस्य, छाया दूसरों के लिए करते हैं, खुद धूप में खड़े रहते हैं, फल भी जो हैं वो भी दूसरों के लिए ही होते हैं, तो इसलिए वृक्ष सत्पुरुषों के समान है। अंतिम प्रश्न है बच्चों, अन्येषां दश सुभाषितानां संग्रहं कृत्वा वारं वारं पठतु। तो जिस प्रकार आपने इस पाठ में पढ़ा सुभाषित, इसी प्रकार आपने अन्य और दस सुभाषितों का संग्रह करना है, करके बार बार उनका अध्ययन करना है, पढ़ना है, स्मरण करना है। तो बच्चों धन्यवाद। और अन्य वीडियोस यदि आप देखना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और इस वीडियो को लाइक, कमेंट्स और शेयर करें। धन्यवाद पुनः।